हेलो फ्रेंट्स मैं आप सबका दोस्त नवीन फिर से हाजर हूँ एक और वीडियो के साथ आपके अपने यूटूब चैनल पे जिसका नाम है All About Special Education दोस्तों ये सीटेट की थर्ड सिरीज है जिसमें 10 important question आपके सामने आएंगे जिनका आपको answer देना है हर एक question के लिए आपको 5 seconds दिये जाएंगे तो ज्यादा समय ना waste करते हैं आज की वीडियो को सुरू करते हैं फर्स्ट question आपके सामने है संग्यानात्मे विकास का सिध्धान किस ने दिया इसका जो सही answer है वो है D. प्याजे next question है समाजिक रंड का अर्थ है आपके सामने options है A. समाजिक नियमों का पालन करना B. समाज में समाईयोजन करना C. समाजिक नियमों को तोड़ना D. समाजिक विभिन्ता को समझना इसका जो सही answer है वो है B. समाज में समायोजन करना Next question है आपके सामने बासा शिक्षन में खेल का सरवाधिक मैत्विस्तान है क्योंकि खेल बासा को विस्तार देना B. खेल में आनन आता है C. खेल समस्या है D. इन में से कोई नहीं जो इसका सही answer है वो है A. खेल बासा को विस्तार देता है Next question आपके सामने है लिखना A. एक भिहत जटिल परकिरिया है B. एक अनिवार्य कुसलता है जिसे जल्दी पराप्त किया जाता है C. एक तरह की बाचिद है D. एक अतियंद या अन्तरीक परकिरिया है इसका सही answer बता ये क्या हो सकता है इसका जो सही answer है वो है C. एक तरह की बाचिद है Next question आपके सामने प्रात्मिक इस्तर पर छात्रों के व्यावार्द जांचने की विदी है प्रात्मिक इस्तर पर A. निरक्षण B. जांच विदी C. साक्षक्तकार विदी D. इनमें से कोई नहीं इसका जो सही answer है वो है A. निरक्षण Next question आपके सामने मुल्यांकन से हमें छात्रों के A. केवल गुणों की जानकारी मिलती है B. केवल दोश की जानकारी मिलती है C. गुण तथा दोश दोनों का पता चलता है या D. बुद्धिहीन छात्रों की जानकारी मिलती है इसका जो सही answer है वो क्या होगा इसका जो सही answer है वो है C. गुण तथा दोश दोनों का पता चलता है आगे चलते हैं एक भासा शिक्षक के लिए सरवाधिक महत्वपूर्ण है आपके सामने option है A. भासा की पाठ्थय पुस्तक B. भासा का आकलन C. बच्चों को भासा परियोग के अवसा उपलब्द कराना D. भासा के तुरूटियों के परती कठो रविया अपनाना एक बात दोस्तों जुरूर ध्यान रखना जबी भी आउसार उपलब्द कराने की बात आए कहीं पे भी ये मान लिजए आपका आंसर वो ही है यानि कि इसमें जो सही आंसर है वो है C. नेक्स्ट कोशन है एक अच्छी पुस्तक का गुण नहीं है A. लिंक के अधार पर बेदबाओ B. लिंक के परति सवेदन सिल्ता C. लिंक समानता D. समाजिक जिम्मेदारी कोशन को ध्यान से पढ़ना इसमें पुछा है एक अच्छी पुस्तक का गुण नहीं है नहीं नहीं वर्ड का यूज किया गया है इसका जो सही आंसर अधार वो है A. लिंक के अधार पर बेदबाओ Next question आपके सामने किस परकार का अधिगम विधारतियों की आफसकताओं को क्यूं तथा सीखने की सैली पर केंदरित होता है चार option आपके सामने है A. विश्य केंदरित B. बाल केंदरित खेल विधी या D. शिक्षक केंदरित इसका जो सही आंसर अब वो है B. बाल केंदरित विकास शुरू होता है Last and very important question विकास शुरू होता है A. सेश्वा वस्ता से B. परशव पूर्ण वस्ता से C. उत्तर बाले वस्ता से या D. पूर बाले वस्ता से अटक जाते हैं जो विकास जो बच्चे का सुरू होता है वो होता है परशव पूर्ण वस्ता से यानि कि जब बच्चा मा के गर्व में होता है उसे टैम से बच्चे का विकास सुरू हो जाता है तो ये थे आपके सामने 10 important questions जो पेपर में आ सकते हैं या इससे मिलते जुलते ही question आपको देखने को मिलेंगे दोस्तो आज की वीडियो में बस इतना ही I hope friends आपको वीडियो पसंद आई होगी ऐसे ही और भी top most question आपके लिए मैं लाता रहूँगा अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो like, share, subscribe जुरूर कर लें ताकि आपको नेक्स्ट वीडियो की notification सबसे पहले मिल सके thanks for watching